आज आपके बीच मैं पुनः उपस्थित हूँ, लेकिन कुछ नए टॉपिक को लेके। एक्चुअली ऐसे कुछ माताएं बहनें हैं, सभी के घर में होंगे जो डीएलएड पास होंगे। आपको पता होगा डीएलएड पास होंगे, आपके भी घर में माँ होंगी या माँ नहीं तो बहन भाई कोई भी हो जो डीएलएड पास किए होंगे या बीएड पास किए होंगे। जिसके बाद ये सब पास करने के बाद एक एग्ज़ाम और पास करना पड़ता है जिसको हम बोलते हैं CTET. CTET कहिए या एसटीईटी कहिए। एसटीईटी स्टेट का हो गया और CTET हो गया केंद्र का, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा बोलते हैं। आफ्टर डीएलएड या आफ्टर बीएड एक एग्जाम और क्वालिफाई करना करना पड़ता है जिसको बोलते हैं CTET. ये एग्ज़ाम अगर पात्र करते हैं तो इसके बाद आप टीचर बनने के योग्य हो जाएंगे। तो <clears throat> ऐसे भी माताएं बहनें हैं, दोस्त हैं जो समय के अभाव में कोचिंग नहीं जा पाते होंगे, तो वही मैं लेके आया हूँ, बिना कोचिंग CTET कैसे पास किया जाए। ठीक है, तो इस टॉपिक को मैं लेके आया हूँ। आप बेसिकली इस टॉपिक मैं जो बताने वाला हूँ उसको ध्यान से सुनिए, आपको कुछ कुछ नहीं बल्कि बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, बिना कोचिंग CTET पास कैसे करें। पहले CTET अभी जो होने वाला है ये CTET 2020 होगा, 2021 ये CTET होगा। इसका हम एग्ज़ाम पैटर्न जानेंगे कि इसका एग्ज़ाम में कितने नंबर के आते हैं, कितने मिनट मिलते हैं। ठीक है, चलिए <clears throat> CTET होता है। CTET में दो पेपर होता है, यहाँ मैं बना देता हूँ समझने के लिए। एक होता है पेपर वन, पेपर वन जिसको बोलते हैं, और एक होता है पेपर टू। दो पेपर। पेपर वन का एग्जाम वो बंद वो देंगे जो डीएलएड किए हो, डीएलएड समझ रहे हैं ना आप, जो डीएलएड पास हो। क्या हो, पेपर वन का एग्जाम कौन देंगे? जो डीएलएड पास हो, डीएलएड पास हो वही बंदा पेपर वन का एग्जाम देंगे। ठीक है, वो पेपर टू नहीं दे सकते हैं। और पेपर वन जो होता है, ये जो पेपर वन होता है किसके लिए होता है? आप जो पेपर वन क्वालिफाई करेंगे तो फर्स्ट से लेके पाँचवीं तक, पहली से लेके पाँचवीं तक के शिक्षक आप बनेंगे। ठीक है, और इतना ही नहीं, इसमें आप किस वर्ग के बच्चे को पढ़ाएंगे, आपको दिमाग में हमेशा आना चाहिए कि हम जो वन से लेके पाँचवीं तक का शिक्षक बनेंगे, जिसके लिए पेपर वन पास करना होगा। वन से पाँचवीं तक का शिक्षक बनने के लिए मुझे पेपर वन पास करना होगा। और पेपर वन कौन देगा? जो बंदा डीएलएड पास हो, डीएलएड पास हो या बीएड हो, बीएड पास हो। जो बीएड किया हुआ है वो तो दोनों पेपर देगा, पेपर वन और पेपर टू। हाँ, ये भी समझ लीजिए, पेपर टू किस क्लास के लिए होता है, आप किस क्लास का शिक्षक बनेंगे? सिक्स से लेके आठवीं तक का शिक्षक बनेंगे।
शिक्षक बनेंगे। ठीक है, सिक्स से लेके आठवीं तक का शिक्षक बनेंगे। इसमें एलिजिबल वो बंदा है जो ओनली बीएड पास है, बीएड पास हो। कहने का मतलब ये हुआ कि जो बंदा, जो भाई और बहन या दोस्त जो बीएड, जो बीएड पास होंगे वो दोनों पेपर के लिए एलिजिबल है, वो दोनों दे सकते हैं, पेपर वन भी और पेपर टू भी, वो दोनों दे सकते हैं बीएड वाले बंदे, जान लीजिए। और जो डीएलएड किए होंगे, लिख लीजिए नोट बना के, काम आएगा। और जो डीएलएड किए होंगे, डीएलएड, डीएलएड किए होंगे वो मात्र पेपर वन के लिए एलिजिबल है, यानी वो मात्र पेपर वन का एग्ज़ाम देंगे, वो पेपर टू नहीं दे सकते हैं। यानी यहाँ, यहाँ से ये निकला कि बीएड वाले को फायदा है, पेपर वन भी देगा और पेपर टू भी, लेकिन डीएलएड वाले को एक डिसएडवांटेज है, यानी हानि क्या है, वो बस एक से लेके पाँचवीं तक का शिक्षक बनेगा और जिसके लिए पेपर वन का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। ठीक है, चलिए अब आते हैं, अब आते हैं कि पेपर वन में पहले ये जानिए, पहले हम बताएंगे पेपर वन, कोई भी पेपर दीजिए, पेपर वन पेपर टू, उसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या होता है, 150 मार्क्स का पूछता है एग्ज़ाम में। कितना मार्क्स का पूछेगा, 150 मार्क्स। ठीक है, 150 मार्क्स का होगा। और क्वेश्चन कितने होंगे, 150 क्वेश्चंस होंगे, यानी 150 क्वेश्चन 150 मिनट, या इसको कह सकते हैं या 150 मिनट कहिए या अढ़ाई घंटा, अढ़ाई घंटा मिलेगा। कहने का मतलब हुआ आपके पास 150 क्वेश्चन होंगे, 150 मिनट दिया जाएगा और 150 मार्क्स होंगे, लेकिन इसमें कोई नो निगेटिव मार्किंग, क्या होगा, नो निगेटिव, निगेटिव मार्किंग नहीं है। आपको क्वेश्चन गलत भी करते हैं तो मार्क्स नहीं कटेगा, no negative marking, no negative marking होगा। इतना आप दिमाग में बैठा लीजिए। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो एग्ज़ाम होगा इस बार से CTET 2021, जो एग्ज़ाम कब होगा, 16 दिसंबर से लेके 13 जनवरी के बीच में होगा। ये एग्ज़ाम जो कंडक्ट किया जाएगा, उतना ही नहीं बल्कि ये शिफ्ट में होगा। पहले होता था कि एक ही दिन एग्ज़ाम हो-, होता था, लेकिन इस बार से क्या होगा, हो सकता है किसी का एग्ज़ाम 16 को हो, किसी का 17 को हो, किसी को 18 को हो, यानी कहने का मतलब हुआ शिफ्ट वाइज एग्ज़ाम होगा और नॉर्मलाइजेशन भी नहीं होगा। यानी 150 क्वेश्चन, 150 मिनट, 150 मार्क्स, नो निगेटिव मार्क। और साथ में इतना ही नहीं, पहले होता था ऑफलाइन मोड, पहले पहले एग्जाम होता था ऑफलाइन मोड, लेकिन इस बार से क्या एग्जाम होगा? ऑनलाइन। ऑनलाइन क्या एग्जाम होगा? ऑनलाइन। ऑनलाइन का मतलब ये हुआ जिसको बोलते हैं सीबीटी। सीबीटी यानी क्या होगा? Computer based. ये एग्जाम कैसा होगा? कंप्यूटर बेस्ड, कंप्यूटर बेस्ड होगा। क्या होगा? कंप्यूटर। ये एग्जाम कहाँ पे होगा? ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर पे आधारित होगा, कंप्यूटर पे एग्जाम होगा। ठीक है, <clears throat> ठीक है, आप समझ गए इतना। अब आगे देखते हैं, पेपर वन हो या पेपर टू हो, दोनों 150 मार्क्स का ही होगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं पेपर वन के लिए। <clears throat> पेपर वन का कैसे क्या सिलेबस है। पेपर वन में <clears throat> आपके पास पांच सब्जेक्ट है, पांच। पहला है सीडीपी, जिसको बोलते हैं बाल विकास। क्या बोलते हैं? बाल विकास। ये आपको एग्जाम होगा 30 मार्क्स का। कितना मार्क्स का होगा? 30 मार्क्स का एग्जाम होगा। ठीक है, दूसरा एग्जाम होगा, <clears throat> पहले आप समझिए, पहला सब्जेक्ट यानी पेपर वन कितना मार्क्स? डेढ़ सौ। ये आप लिख लीजिए पहले, डेढ़ सौ मार्क्स का एग्जाम होगा। उसमें पहला सब्जेक्ट होगा सीडीपी और दूसरा सब्जेक्ट क्या होगा? आप देखिए, मैं इसको पहले सिंपल वे में बताता हूँ। सीडीपी आपके पास दो, दो, दो आएगा, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू लेना। तो लैंग्वेज वन हमेशा आप हिंदी लीजिएगा, आपसे मांगेगा हिंदी, इसीलिए लीजिएगा क्योंकि लैंग्वेज वन जब हिंदी चुनेंगे, लैंग्वेज वन जब आपसे पूछेगा तो लैंग्वेज वन हमेशा आपको क्या लेना है? हिंदी, क्योंकि हिंदी आसान होता है। और लैंग्वेज टू में आप कोई भी विषय लीजिए, इंग्लिश लीजिए, संस्कृत लीजिए, उड़िया लीजिए, बंगाली लीजिए, कोई भी, लेकिन पेपर वन यानी पेपर वन में लैंग्वेज वन या, या पेपर टू उसमें भी लैंग्वेज वन में हमेशा आपको हिंदी लेना है। ठीक है, चलिए अब आते हैं दूसरा पेपर। ये क्या हो गया? हिंदी। ये भी कितना मार्क्स का पूछेगा? तीस मार्क्स। तीस मार्क्स में आपको पूछेगा, यहाँ देखिए पंद्रह नंबर का गद्यांश और पद्यांश, यानी आठ नंबर का गद्य और प-, सात नंबर का पद्य पूछ देगा, यानी पंद्रह नंबर का गद्यांश से आएगा। और ऐसा नहीं है तीस नंबर का है तो ग्रामर पढ़ने लगेगा, व्याकरण नहीं, व्याकरण से एक से दो नंबर का आता है, इसलिए व्याकरण पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। इसलिए चूंकि जब पंद्रह तीस में पंद्रह नंबर का जब आप पूछ, ये पूछेगा, क्या पूछेगा? ये पूछेगा गद्यांश, गद्यांश पूछेगा। और ये पंद्रह नंबर का यानी तीस में पंद्रह नंबर का क्या पूछेगा? पेडागॉजी। ठीक है, हम आपको यहाँ थे चूंकि बीच में लाइन कट गया था। तीस में पंद्रह नंबर का गद्यांश पूछा और पंद्रह नंबर का आपको पूछेगा पेडागॉजी।
पेडागॉजी पूछेगा। पेडागॉजी का मतलब ये हुआ, पेडागॉजी को, पेडागॉजी को हिंदी में बोलते हैं शिक्षण, शिक्षण क्या बोलते हैं, शिक्षण शास्त्र, शिक्षण शास्त्र। और शिक्षण शास्त्र का मतलब हुआ कि आप बच्चे को पढ़ाते कैसे हैं। बच्चे कोई चीज़ को ऐसा तो नहीं आप बच्चे को पढ़ाएंगे उसको घटाना है नहीं, उसको पीट नहीं सकते हैं, ये सब कुछ नियम है, ठीक है। तो बच्चे को पढ़ाते कैसे हैं, इसमें ये पढ़ाया जाता है, पढ़ाते कैसे हैं, बच्चे को पढ़ाते कैसे हैं। पेडागॉजी का मतलब हुआ शिक्षण शास्त्र, और शिक्षण शास्त्र का मतलब हुआ पढ़ाते कैसे हैं। तो हिंदी जब 30 नंबर का पूछेगा उसमें 15 नंबर का गद्यांश पूछेगा। गद्यांश में भी दो भाग, 8 नंबर का और 7 नंबर का, या तो 9 नंबर का 6 नंबर का, यानी 9 नंबर का भी गद्यांश और एक 6 नंबर का भी गद्यांश रहेगा, यानी दो गद्यांश पूछेगा, टोटल 15 नंबर। और 15 नंबर जो बच गया वो पेडागोजी पूछेगा, यानी कि बच्चे को पढ़ाते कैसे हैं, ठीक है। अब आते हैं चौथ तीसरा पेपर इंग्लिश। कोई बंदा अगर इंग्लिश लिया है तो ये लैंग्वेज 1 हुआ और लैंग्वेज 2 चॉइस बोलता है, तो लैंग्वेज 1 हमेशा आप हिंदी लीजिएगा और लैंग्वेज 2 में आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन हम इंग्लिश के लिए बता रहे हैं। तो इंग्लिश में ये भी 30 नंबर का पूछेगा, इसमें भी आपको वही है 15 नंबर का पूछेगा आपको पैसेज, पैसेज का मतलब वही हुआ गद्यांश, तो इंग्लिश में पूछेगा। और उसमें 15 नंबर का क्या पूछेगा, वही पेडागॉजी, पेडागॉजी जो ही बताया है ये भी पेडागॉजी। फिर आते हैं क्या चौथा, जिसको बोलते हैं ईवीएस। ईवीएस का मतलब हुआ एनवायरमेंटल स्टडीज। ये कितना नंबर का पूछेगा, ये भी 30 मार्क्स का पूछेगा। और पांचवा पेपर हो गया मैथ्स। हाँ, इसमें भी, इसमें भी क्या होगा, 15 नंबर का आपको पूछेगा पेडागॉजी, पेडागॉजी। अब 15 नंबर का पूछेगा आपको कंटेंट बेस्ड, कंटेंट, कंटेंट इससे रिलेटेड कंटेंट से पूछेगा, यानी 15 नंबर पेडागॉजी फिक्स जान लीजिए आप कि बच्चे को पढ़ाते कैसे, सिंपल है होता, हम बताएंगे हम, आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइएगा अभी। मैथ हो गया, इसमें भी 30 मार्क्स, 30 में भी यहाँ भी वही हो गया। 15 नंबर कंटेंट बेस्ड पूछेगा। कंटेंट का मतलब हुआ जो उसका सिलेबस है, ऑपरेशन, एस आई सी आई, जो भी कुछ हम बताएंगे सब। और ये 15 नंबर यहाँ भी पेडागॉजी, यानी कहने का मतलब हुआ, आप देखिए पेडागॉजी कितना पूछ रहा है, ये 30 नंबर तो फुल पेडागॉजी है, क्योंकि बाल विकास का मतलब हुआ कि बच्चे को पढ़ाते कैसे हैं, तो ये फुल पेडागॉजी है। 30 नंबर तो आपको ऐसी पेडागॉजी हो गया। जैसे ही बाल विकास पहला सब्जेक्ट जो दिखेगा 30 मार्क्स का, वो फुल पेडागॉजी है, तो 30 नंबर ये पेडागॉजी हो गया, यहाँ लिख देते हैं। और हिंदी में 15 नंबर पेडागॉजी लिख दीजिए। फिर इंग्लिश में भी 15 नंबर पेडागॉजी है, ईवीएस में भी 15 नंबर पेडागॉजी, और मैथ में भी 15 नंबर पेडागॉजी, यानी टोटल देखा जाए तो 90।
यानी 90 मार्क्स, 90 मार्क्स का आपको पेडागोजी पूछेगा। ये कहने का मतलब ये हुआ, कहने का मतलब ये हुआ कि डेढ़ सौ में से नब्बे, नब्बे नंबर का जो पेडागोजी पूछेगा उस पर ध्यान देना है। 90 पे, 90 कोई बना सकता है, लेकिन आप लोग यहीं पर घबरा जाते हैं। इसको आप बेसिक पर करना है, डेढ़ सौ में कुछ नहीं, आपको यहाँ से स्टार्ट करना है। तीन सब्जेक्ट को, सीडीपी, हिंदी, इंग्लिश को पढ़ना है। टोटल वैसे तीस, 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 नब्बे हो गया, लेकिन ज़्यादा हम ध्यान देंगे सीडीपी पे जो तीस नंबर का है। इस तीस नंबर को अगर पढ़ लेते हैं तो नब्बे नंबर यानी डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर मेरा कवर हो जाएगा। ये नब्बे नंबर क्या, पेडागोजी जो सब में पूछ रहा है, तो इसी तीस नंबर से, यानी तीस नंबर करने के बाद ये नब्बे नंबर मेरा कंप्लीट हो गया, बच गया साठ नंबर, साठ नंबर ई बी एस से मैथ वो सब हो जाएगा, ठीक है। अब हाँ एक चीज़ और जान लीजिए, और ये जो पेपर वन, आप जो शिक्षक बनने वाले हैं तो हमेशा दिमाग में रखिएगा कि छः से लेके ग्यारह साल तक के बच्चे को पढ़ाइएगा आप। जब आप शिक्षक बनिएगा तो छः से लेके ग्यारह साल तक के बच्चे को ही पढ़ाना है आपको, यानी आप वन से लेके पाँचवीं तक का शिक्षक बनिएगा ना, तो आपको हमेशा ये ध्यान में रखिएगा कि छः से लेके ग्यारह साल तक के बच्चे को मुझे पढ़ाना है, ठीक है। अब आते हैं पेपर टू पे, ठीक है। अब आते हैं पेपर टू। आपको मैंने बताया अभी पेपर टू कौन दे सकता है, जो बीएड किया हो, बीएड वाले दोनों दे सकते हैं, और बीएड और ये भी, ये भी 150 मार्क्स का ही पूछता है। और ये भी आप जो शिक्षक बनेंगे तो इसमें किस किस उम्र के बच्चे को पढ़ाएंगे आप, ग्यारह से लेके चौदह साल तक के बच्चे को आप पढ़ाएंगे जब आप शिक्षक बनिएगा तो, ठीक है। यानी हो गया छः से लेकर आठवीं तक का जब शिक्षक बनिएगा पेपर टू पास करने के बाद, तो जिस बच्चे को पढ़ाइएगा उसका जो उम्र होगा वो ग्यारह साल से लेकर चौदह साल तक के बच्चे का होगा। ये भी एक सौ पचास मार्क्स का एग्जाम होगा, ये हो गया। इसमें होता है टोटल चार पेपर। पहला वही होगा सीडीपी जिसको बोलते हैं बाल विकास। दूसरा होता है आपको इसमें वही लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू, तो लैंग्वेज वन हमेशा लेना है। और ये हो गया इंग्लिश, ठीक है। ये हो गया, ये भी आपको तीस मार्क्स, ये भी तीस मार्क्स, और ये भी क्या हो गया तीस मार्क्स। इसमें भी वही चीज़ है, ये फुल्ली पेडागॉजी तीस का तीस मार्क्स हो गया, हिंदी वही हो गया पंद्रह पंद्रह, ये भी पंद्रह मार्क्स का हो गया, ये भी पंद्रह, पंद्रह नंबर पेडागॉजी, पंद्रह नंबर गद्यांश पद्यांश, इसमें भी वही हो गया पंद्रह नंबर पेडागॉजी और पंद्रह नंबर क्या कंटेंट लिख देते हैं, कंटेंट बेस्ड होगा, कंटेंट, ये भी कंटेंट होगा, कंटेंट, ये हो गया पेडागॉजी, पेडागॉजी, ये भी क्या हो गया पेडागॉजी हो गया। तीस तीस साठ तीस नब्बे नंबर। और चौथा पेपर होता है, कोई बंदा मान लीजिए ह्यूमैनिटीज से पढ़ाई किया या कॉमर्स से पढ़ाई किया हो, बीकॉम या कुछ भी किया हो, तो वो एसएसटी लेगा। और कोई मैथ साइंस का होगा तो उसके लिए आएगा साइंस एंड मैथमेटिक्स। तो यानी जो कॉमर्स वाला होगा या ह्यूमैनिटीज पढ़ा होगा वो एसएसटी लेगा, ठीक है। और जो साइंस बैकग्राउंड से होगा वो मैथ लेगा, यानी वो तब एसएसटी नहीं लेगा, वो मैथ लेगा। हम या करके लिख दिए या मैथ, ये टोटल होता है साठ मार्क्स का। मान लीजिए जो बंदा एसएसटी लेगा, जो एसएसटी लेगा तो तीस तीस साठ तीस नब्बे तो वो हो गया, और साठ मार्क्स का एसएसटी रहेगा। और एसएसटी में भी क्या चालीस नंबर का, चालीस, चालीस मार्क्स का होगा कंटेंट बेस्ड। कंटेंट बेस्ड का मतलब हो गया सिलेबस जो भी दिया होगा इसका एसएसटी का वो। और बीस नंबर का यहाँ भी पेडागोजी, यहाँ भी, यानी सभी जगह पेडागोजी है, पेडागोजी, ठीक है। या कोई बंदा मैथ लिया हो, साइंस और मैथ, तो तीस तीस साठ तीस नब्बे तो वैसे हो गया, और वो उस, उसके लिए साठ नंबर का मैथ हो जाएगा, ठीक है। उसमें भी चालीस नंबर कंटेंट और बीस नंबर पेडागोजी। यानी पेडागोजी पर मुझे ध्यान देना है। पेडागोजी मतलब शिक्षण शास्त्र जो इससे आता है, बाल विकास से। अगर ये तीस नंबर पढ़ लेते हैं तो पेडागोजी, पेडागोजी आपके लिए आसान हो जाएगा। देखिए यहाँ पेडागोजी कितना नंबर का है, तीस नंबर ये हो गया, पंद्रह ये, पंद्रह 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 तीस और तीस साठ, साठ और बीस अस्सी, यानी पेपर टू में डेढ़ सौ में से अस्सी नंबर का पेडागोजी है। तो पेडागोजी पेपर वन में भी है, पेपर टू में भी है। एक चीज़ और, पेप-, ये जो पेपर है तीन, तीन paper C D P, Hindi, English, ये पेपर वन में भी है प्लस पेपर टू में भी है, दोनों में कॉमन है। ये क्या है, पेपर वन में भी बाल विकास था, हिंदी था, इंग्लिश था। अब पेपर टू में भी देखिए सीडीपी, हिंदी, यानी नब्बे नंबर दोनों में कॉमन है, दोनों में कॉमन है। बस पेपर टू में एक एसएसटी वालों के लिए एसएसटी जुड़ जाता है साठ नंबर का, और जो मैथ लिए हुए मैथ साइंस उसके लिए साठ नंबर का ये हो जाएगा। समझ में आया? यानी बहुत ही आसान है, आप कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बहुत ही आसान शब्द हम कहेंगे, आप मुझ पर ट्रस्ट कीजिए, कहीं मत जाइए। जितने भी मैं वीडियो डालूंगा, आपके घर में कोई हो, दोस्त हो, भाई हो, बहन हो, प्लीज़, हम जानते हैं इस कोरोना काल में जा नहीं सकते हैं, कोई माताएं बहनें जो शादीशुदा हैं उनके लिए, सभी के लिए वीडियो काम आएंगे। और चूँकि मुझे पता है कि सीटेट कैसे पढ़ाया जाता है, चूँकि मैं खुद भी एक बार नहीं बल्कि मैं दो दो बार मैं सीटेट पास हूँ और बहुत अच्छे नंबर से, तो मुझे पता है कैसे नंबर लाया जाएगा, ठीक है। बस आपको इसको फॉलो करना। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूँ, जो डेढ़ सौ में नंबर कितना लाना है, नोट लिख लीजिए। आप नब्बे नंबर लाते हैं तो आप पास माने जाएंगे, डेढ़ सौ में नब्बे नंबर लाएंगे तो आप पास माने जाएंगे। ये किसके लिए? जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल। लेकिन कोई ओबीसी है, एससी एसटी है, उसके लिए आपको तिरासी नंबर, आप ओवरऑल लेके चलिए, तिरासी नंबर डेढ़ सौ में लाना होगा। लेकिन मैं नब्बे नंबर के लिए नहीं पढ़ाऊँगा आपको, मैं आपको जो पढ़ाऊँगा वो कम से कम आपका ये इतना हाई नंबर क्यों, चूँकि लाते हैं बच्चे लोग, मेरे खुद के एक दो बच्चे लाए हैं हमारे कोचिंग से, एक सौ उन्नीस उन्नीस नंबर लाए। आपको मैं पढ़ाऊँगा एक सौ, आप ये लेके चलिए एक सौ बीस प्लस, एक सौ बीस प्लस के लिए पढ़ेंगे हम लोग, एक सौ बीस प्लस, आप इसको दिमाग में आप लेके चलना है, एक सौ बीस प्लस के यानी एक सौ बीस से ज़्यादा के लिए पढ़ेंगे। और मुझे उम्मीद है नाइन्टी कुछ नहीं, इससे ज़्यादा हम आपको सौ आएंगे, लेकिन कम से कम एक सौ बीस प्लस के लिए पढ़ेंगे, ठीक है।
जो भी कुछ होगा आज ये सिलेबस मैंने एग्जाम पैटर्न और सिलेबस जो होता है मैंने बताया है, और मैं वीडियो भी मैं डालूंगा, लेकिन प्लीज़ इस वीडियो को हमेशा इसके आधारित जो भी वीडियो आएंगे आप उसको देखेंगे, ठीक है। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe कीजिएगा। धन्यवाद।